Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे परमाणु ऊर्जा निदेशालय AMD का जो न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आपका यहाँ पर जारी किया गया है, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड, जेटीओ और ASO पोस्ट के लिए है। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप मोबाइल से कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो पोर्टल है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ओपन करना होगा पफिन ब्राउजर में। इसके लिए फ्रेंड्स आप प्ले स्टोर पर जाएंगे। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर सर्च करना होगा पफिन वेब ब्राउजर। तो जब आप पफिन वेब ब्राउजर को डाउनलोड कर लेंगे, इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर इस पोर्टल पर आना है अप्लाई करने के लिए, आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अब सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है वन टाइम रजिस्ट्रेशन का। आप फ्रेंड्स वन टाइम रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे अप्लाई करने के लिए। अब आपके सामने देखिए जो पोर्टल है ये ओपन हो गया है। अब आपको कोई भी यहाँ पर कुछ इस तरह का एरर जो भी आपको मिलता है लैपटॉप या फिर कंप्यूटर से फिल करने का, वो नहीं मिलेगा। अगर आपको फिर भी मिलता है तो आप इस तीन डॉट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर नीचे आएंगे और रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट को ओपन कर लेंगे या फिर इसे आप यहाँ पर चालू कर देंगे, एक्टिव कर देंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको देना है एप्लीकेंट का नाम। तो आप फ्रेंड्स यहाँ पर जो नाम है वो आपको एंटर करना होगा और पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे देखिए आपको मिलता है आपका नाम, जिसमें आपको देना है सबसे पहले फर्स्ट नेम। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मिडिल और लास्ट नेम का ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ पर आपका जो भी नाम है पूरा जो आपने मेंशन किया है वो आप यहाँ मेंशन कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको देना है आपका फादर नेम और आपका मदर नेम। इसके बाद है आपका DOB section means date of birth section. तो आपके सामने जो एक कैलेंडर ओपन होता है, आपका फ्रेंड्स जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर friends date of birth select करने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स जो नेक्स्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा आपके जेंडर का। जेंडर आपको सेलेक्ट करना होगा, मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद नीचे आपको आना है, यहाँ पर सबसे पहले है आपका कम्युनिकेशन एड्रेस। तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है, जो भी आप लिखते हैं अपने एड्रेस में, वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। तो आपका एड्रेस आप यहाँ फिल करेंगे। इसके बाद सिटी, टाउन या विलेज कौन सा है वो आपको देना है। कोशिश कीजिए आप कैपिटल लेटर्स यहाँ पर यूज़ करें। इसके बाद आपको देना है आपका डिस्ट्रिक्ट। तो आप फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो आपको एंटर करना है। इसके बाद है आपका स्टेट और उसके बाद है आपका पिन कोड। तो ये बेसिक जानकारी है जो कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जब आप अपना एड्रेस एंटर कर देते हैं, इसके बाद आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन और आएगा जो कि है फ्रेंड्स आपके परमानेंट एड्रेस का। अगर ये सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे।
इसके बाद टेन डिजिट का मोबाइल नंबर और आपकी मेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप अपना आधार कार्ड नंबर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। सबसे पहले आपको लॉगिन आईडी क्रिएट करनी होगी। तो आप फ्रेंड्स जो लॉगिन आईडी क्रिएट करेंगे इसमें फ्रेंड्स अल्फा न्यूमेरिकल होनी चाहिए, मतलब इसमें आपको अल्फाबेट भी रखने हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू रखनी है और इसे चेक करना है। अगर ये अवेलेबल होगा तो आपको ये शो कर देगा कि ये अवेलेबल है, आप इसी के साथ आगे जो है प्रोसेस कर सकते हैं। अगर ये अवेलेबल नहीं हुआ तो फ्रेंड्स आपको इसे मॉडिफाई करना होगा। अब देखिए लॉगिन आईडी ऑलरेडी रजिस्टर है तो आप कोई और मेल आईडी या फिर कोई और लॉगिन आईडी जो है आप यहाँ पर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स दूसरी आईडी बनाने के बाद जब ये अवेलेबल होगी आपको ये शो करेगी, आपको ये कंफर्म करना है। ऐसे ही पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड भी फ्रेंड्स जैसे आपने यहाँ पर लॉगिन आईडी बनाई है, अल्फाबेट और न्यूमेरिकल वैल्यूज, इसी तरह से आप पासवर्ड बनाएंगे और इस कैप्चा कोड को डालकर यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद क्लिक टू लॉगिन का आपको ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जो लॉगिन आईडी और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा ये पासवर्ड डालकर फ्रेंड्स आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने नेक्स्ट ऑप्शन आता है ईमेल ओटीपी का। तो आपने जो भी ईमेल आईडी से अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट किया है उस पर फ्रेंड्स एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डालनी होगी और ओटीपी को फ्रेंड्स यहाँ पर वेरीफाई कर लेना होगा। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर करने के बाद ही आप नेक्स्ट स्टेप पर जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डाटा को वेरीफाई करने के बाद अब आप यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको ऑप्शन मिल जाता है न्यू रजिस्ट्रेशन का और आपके लॉगिन का, जिसमें फ्रेंड्स आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट पर फ्रेंड्स आप क्लिक here पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप किसी पोस्ट के लिए अप्लाई कर चुके हैं तो आपको देखिए कंप्लीटेड का मैसेज भी मिल जाता है कि आपका जो ये फॉर्म है वो कंप्लीट हो गया है। अब आप मान लीजिए किसी और पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको क्लिक here का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए आपका फॉर्म ये स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर आपको देखिए सबसे पहले कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी जो भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट करें। जिस कैटेगरी को आप सेलेक्ट करते हैं उस कैटेगरी का जो नाम है, कास्ट का नाम है, आपकी जाति का जो नाम है वो आपको मेंशन करना है। अब ये कहाँ मिलता है तो फ्रेंड्स ये आपके जो कास्ट सर्टिफिकेट है, जाति प्रमाण पत्र है, उस पर कास्ट जो नेम है और जो नंबर है वो दोनों ही मेंशन होते हैं। तो आपको जो आपका कास्ट का नाम है वो देना है, आपका कास्ट का सर्टिफिकेट नंबर देना है, जो सर्टिफिकेट नंबर आपको इशू हुआ है। इसके बाद वो सर्टिफिकेट कब इशू हुआ है उसकी जानकारी आप देंगे। नीचे बैंक की डिटेल्स आपको देनी है और ये एप्लीकेंट नेम आपको यहाँ पर देना होगा। तो आपका जो बैंक अकाउंट है उसमें नाम क्या है, अकाउंट नंबर क्या है, आईएफएससी कोड क्या है, बैंक का नाम और ब्रांच का नाम क्या है। तो ये आपकी बैंक की जो पासबुक है उस पर आपको ये जानकारी देखने को मिल जाती है। तो इसके बाद है आपका रिलीजन, रिलीजन आप एंटर करेंगे। स्टेट ऑफ डोमिसाइल आपका कौन सा है वो आप यहाँ पर जो है फिल करेंगे। इसके बाद नीचे है फ्रेंड्स पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन या एक्स पुलिसमैन है तो यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है कि डिफेंस पर्सनल डिसेबल्ड हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। प्रेजेंटली एम्प्लॉयड है तो यस या नो कर सकते हैं। मिनिमम जो क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है वो फ्रेंड्स आप फुलफिल करते हैं नहीं करते हैं उसकी जानकारी आप देंगे।
इसके बाद है क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सबसे पहले है टेंथ की डिटेल। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर या तो आप बोर्ड का नाम दे सकते हैं या फिर फ्रेंड्स आप अपने इंस्टीट्यूशन का नाम देंगे। यहाँ पर आपको देनी है आपकी परसेंटेज और यहाँ पर आपको देना है फ्रेंड्स आपका पासिंग ईयर, आपने इसको कब पास किया है। तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स आपको पासिंग मंथ और पासिंग डेट आपको यहाँ पर चूज करनी होगी। इसके बाद आप ten plus two pass out हैं तो बोर्ड का नाम, आपकी परसेंटेज, आपका जो पासिंग डेट एंड मंथ है वो आपको देना होगा। इसके बाद है यूजी डिग्री, तो आप इसे सेलेक्ट करेंगे, एनी अदर डिग्री सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना है आपका यूनिवर्सिटी का नाम और उसके साथ फ्रेंड्स आपकी जो क्वालिफिकेशन है आप उसकी जानकारी यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो ये फ्रेंड्स आपका सेम आपका जो प्रोसेस है वो रहेगा। तो आपका फ्रेंड्स जो भी क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। तो आपकी जो परसेंटेज है वो आप यहाँ एंटर कर दीजिए। आपके बाद फ्रेंड्स जो पर, जो आपका पासिंग ईयर है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है, वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। तो मैं अभी सिर्फ सैंपल के तौर पर डाटा एंटर कर रहा हूँ, आपका जो एक्चुअल डाटा है वो आपको देना होगा। इसके बाद कोई अदर डिग्री या डिप्लोमा है तो आप उसकी जानकारी भी दे सकते हैं। नीचे आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं, जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड होंगे। 20 से 50 के बी फोटोग्राफ, 10 से 20 के बी सिग्नेचर जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। चूज फाइल पर क्लिक कीजिए, फाइल को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद आप इसे अपलोड कर सकते हैं। नीचे है फ्रेंड्स सेंटर फॉर एग्जाम, तो यहाँ पर जब आप आएंगे तो एग्जाम सेंटर की जो लिस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग जो भी जो आपका एग्जाम सेंटर है वो लेना चाहे वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो ये सेंटर्स लेने के बाद फ्रेंड्स नीचे आपको आना है, आपको इस कैप्चा कोड को फिल करना है और कैप्चा कोड फिल करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से डाटा को डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आप इसे सेव कर सकते हैं और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपको प्रीव्यू चेक करना है। उसके बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे। फिल करने के बाद आप यहाँ से इसे डिक्लेयर करेंगे। अगर आपको लगता है कोई गलती है तो एडिट कर लीजिए, नहीं तो फ्रेंड्स आप इसे सबमिट कर सकते हैं। सबमिट करने से पहले फ्रेंड्स एक डिक्लेरेशन आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि फ्रेंड्स आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है इसमें फ्रेंड्स जो मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें अपनी जो कैप की जो डिटेल्स हैं वो आप फ्रेंड्स वेबसाइट पर जो है शो कराने के लिए एग्री करते हैं नहीं करते हैं, आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे और उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पर कंप्लीटली सबमिट हो जाएगा। इसके बाद आप क्लिक टू लॉगिन वाले ऑप्शन पर दोबारा से क्लिक करेंगे और एक बार यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स जो लॉगिन पेज ओपन होगा उसमें फ्रेंड्स आपको अब लॉगिन करना होगा। तो इसके लिए फ्रेंड्स अपनी लॉगिन आईडी और आप यहाँ पर पासवर्ड डालकर लॉगिन यहाँ से कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आपके सामने जो डैशबोर्ड है ये ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स डैशबोर्ड यहाँ पर देखिए आपका ओपन होने के बाद आपके सामने यहाँ पर देखिए दोबारा से ऑप्शन आएगा जिस पोस्ट के लिए आप यहाँ पर प्रिंट आउट लेना चाहते हैं उसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबसे पहले दोबारा से न्यू रजिस्ट्रेशन या लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और इस कैप्चा कोड को डालकर लॉगिन कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपको ऑप्शन मिल जाएगा आपके प्रिंट रजिस्ट्रेशन स्लिप का। आप यहाँ से अपना जो प्रिंट आउट है वो सेव कर कर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की कैसे आप फ्रेंड्स AMD का Online Form Mobile से फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारी ये अपडेट पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And thanks for watching.